हाय गाइस, मेरा नाम है संजय सैमुअल, मैं एक फिजियोथेरेपिस्ट हूँ, फिजिकल एथलीट, और हम आज इस वीडियो में बात करेंगे greatest bodybuilders of all time के बारे में। तो प्लीज़ इस वीडियो को शुरू से लेके अंत तक ज़रूर देखिएगा। अब greatest bodybuilders of all time, इसमें जो bodybuilders की लिस्ट है, इसमें मैंने टॉप फाइव bodybuilders ऐसे पिक करे हैं जो मिस्टर ओलंपिया पास के विनर्स रह चुके हैं। तो इसमें जितने भी bodybuilders के मैं नाम बताऊंगा आपको, वो सब पास्ट मिस्टर ओलंपिया विनर्स रहे हैं। तो नंबर फाइव पे हम रखेंगे जे कटलर को। फोर टाइम्स मिस्टर ओलंपिया ये हैं। 2006 में इन्होंने रॉनी कोलमैन को हरा के मिस्टर ओलंपिया टाइटल अपने नाम करा था। और 2006, 2007, 2009 और 2010 मिस्टर ओलंपिया जे कटलर के नाम हुए। फर्स्ट प्लेस इन्होंने सिक्योर करी। और 2011 में ये फिल हीथ से हारे थे। जे कटलर बड़े ही कूल टेम्परामेंट के bodybuilder अभी तक हैं, नाम जाने गए हैं। इनका ट्रेनिंग मेथड है, इनके बहुत सारे वीडियोज़ ट्रेनिंग के यूट्यूब पे अवेलेबल हैं, जिसको देख के बहुत सारे लोग इंस्पायर हुए हैं इनको देखने देख के। और जे कटलर की fan following all over world wide बहुत है। नंबर फोर पे हम बात करेंगे डोरियन येट्स की। Dorian Yates high intensity training के लिए जाने जाते थे। नाइन्टीज़ के नंबर वन bodybuilder थे, जो शेडो के नाम से जाने जाते थे। इसकी उनके ऊपर भी बहुत सारे वीडियो कवर हुए हैं इनकी स्टोरी के ऊपर। जो जब भी ये अपनी ट्रेनिंग करते थे तो ये ओल्ड टेम्पल करके इनका एक जिम था लंदन में, वहाँ पे ये ट्रेनिंग करा करते थे। इनकी ब्लड एंड गट्स करके एक डीवीडी यूट्यूब पर रिलीज़ हुई थी, उसको देखा, मैंने भी देखा था, उसको देख के मैं भी इंस्पायर हुआ वेट उठा ट्रेनिंग के लिए। लेकिन यही हाई इंटेंसिटी ट्रेनिंग इनकी लिए मतलब इंजरी इन्हें हुई थी। इनका बाइसेप टीयर हुआ था, उसके बाद में इनका ट्राइसेप टीयर हुआ और अल्टीमेटली इनका बॉडी बिल्डिंग करियर 97 में ख़त्म हो गया था। और थर्ड नंबर पे हम रखेंगे ली हेने को। Lee Haney the greatest of all time. ये भी ग्रेटेस्ट ऑफ ऑल टाइम इसलिए क्योंकि 83 से लेकर 91 तक इन्होंने ओलंपिया टाइटल्स लगातार आठ बार जीते। मॉडरेट इंटेंसिटी के लिए जाने जाते थे कि मतलब इनका जो ट्रेनिंग प्रिंसिपल था वो इनहाइलेट करने के ऊपर था। और जो मतलब इन्होंने जिन इनकी जो ट्रेनिंग प्रिंसिपल्स हैं और जो वीडियोज़ अगर आप यूट्यूब पे देखेंगे तो इसमें जो ये वेट यूज़ कर रहे हैं बहुत मतलब मॉडरेट अमाउंट पे यूज़ किया है कि जिससे आपकी टेन टू ट्वेल्व रिपीटेशन या फिफ्टीन रिपीटेशन आराम से निकल सके। और बिल्कुल इनके उनके करियर में कभी भी इन्हें इंजरी नहीं हुई कि ये बहुत हेवी जाते थे, हेवी ड्यूटी ट्रेनिंग करते थे डोरियन येट्स के जैसा, बिल्कुल नहीं। Greatest of all time Lee Haney, और जो बिल्कुल कंट्रोवर्सी बिल्कुल इन्होंने अपने करियर में कभी नहीं करी। और ये काफ़ी रिलीजियस bodybuilder थे अपने टाइम पे और इनको आठ टाइम तक इन्होंने टाइटल मिस्टर ओलंपिया को कॉन्कर करा है। और सेकंड नंबर के bodybuilder हैं फ्रैंक जेन। फ्रैंक जेन ने अपना मिस्टर ओलंपिया टाइटल 77, 78 और 79 में जीता था। और फर्स्ट नंबर पे हम रखेंगे दो bodybuilders को, ये भी पिछली वीडियोस की तरह ये भी टाई है, रॉनी कोलमैन को रखेंगे और आर्नोल्ड श्वार्ज़नेगर को रखेंगे। पहले हम आर्नोल्ड श्वार्ज़नेगर की बात करते हैं। सेवन टाइम्स मिस्टर ओलंपिया, सिक्सटी सेवेंटी में इन्होंने फर्स्ट मिस्टर ओलंपिया टाइटल जीता, सेवेंटी फाइव तक इन्होंने कंसिस्टेंटली मिस्टर ओलंपिया के टाइटल्स को फर्स्ट प्लेस सिक्योर करी थी। और 1980 का मिस्टर ओलंपिया भी आर्नोल्ड ने जीता था, बहुत कंट्रोवर्शियल था उस टाइम पे। इस वीडियो के बारे में हम बाद में, इस टॉपिक पे हम बाद में बात करेंगे, लेकिन seven time mister Olympia Arnold Schwarzenegger, इसके बाद में इन्होंने मूवीज़ में ट्राई करा और उसमें भी काफ़ी सक्सेसफुल करियर रहा इनका। बॉडी बिल्डिंग भी आर्नोल्ड के कारण ही जानी जाती है। दुनिया भर में आर्नोल्ड की जो पंपिंग आयरन डॉक्यूमेंट्री 76 में रिलीज़ हुई थी, उससे प्रसिद्धि बढ़ी पूरे वर्ल्ड वाइड में बॉडी बिल्डिंग की और सारे लोग कमर्शियल जिम्स ओपन हुए और उसके बाद में बॉडी बिल्डिंग अभी प्रेजेंट चल रही है। और रॉनी कोलमैन की बात करेंगे, एट टाइम्स मिस्टर ओलंपिया है, 98 से लेकर 2005 तक इन्होंने मिस्टर ओलंपिया टाइटल जीते हैं। इन्होंने भी शुरुआत में काफ़ी स्ट्रगल करा था, इनको भी ये मतलब बहुत सारे bodybuilders जब ये स्टेज पे चढ़ते थे और जब अपनी फिजिक को ये रिप्रेजेंट करते थे तब इनकी जो प्लेसिंग थी वो आती ही नहीं थी या फिर बहुत लो स्कोर प्लेस करते, लेकिन धीरे धीरे कंसिस्टेंटली ये अपने कॉम्पिटिशन्स में कम्पीट करते गए और एक पुलिस ऑफिसर के साथ, पुलिस ऑफिसर की जॉब भी इनके साथ में थी और अपनी फैमिली को भी इनको चलाना था, लेकिन फिर भी इन्होंने बॉडी बिल्डिंग का अपना पैशन को छोड़ा नहीं और कंसिस्टेंटली चलते रहे। और 98 से 2005 तक, 2006 में ये जे कटलर से हार गए थे और एट टाइटल्स इन्होंने रॉनी कोलमैन ने अपने नाम करे हैं। तो कैसा था मेरा वीडियो, आप लाइक शेयर करें संजय सैमुअल फिटनेस को। मैं आपको फिर मिलूंगा अगले नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए शुक्रिया।